नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। दो तीन दिन से सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल चल रहा है दोस्तों, FASTag से रिलेटेड। वैसे FASTag क्या है आप सबको मालूम होगा, एक इलेक्ट्रॉनिक टोल कलेक्शन सिस्टम है इंडिया में, जिसे National Highway Authority of India operate करता है। FASTag में basically radio frequency identification technology use होते हैं, जिसके बारे में हम आगे इन डिटेल डिस्कस करेंगे। इसे आप टोल पेमेंट्स कर सकते हो डायरेक्टली एक प्रीपेड अकाउंट से या फिर सेविंग्स बैंक अकाउंट से, जो टोल ओनर से लिंक्ड होगा। तो बेसिकली आपको रुक के पेमेंट देने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस गाड़ी नीचे से पास करना है, ऑटोमेटिकली आपका पेमेंट हो जाएगा। तो इसमें आपको क्या करना है, बस एक FASTag या फिर एक स्टिकर लगाना होता है विंडस्क्रीन के ऊपर, जो स्कैन होता है जब आप टोल प्लाजा के नीचे से जाते हो। तो आजकल ये जो वीडियो वायरल चल रहा है उसमें क्या दिखा रहा है दोस्तों, एक लड़का जो है गाड़ी का विंडस्क्रीन साफ करने के लिए आता है, जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हो। तो ये लड़का एक स्मार्ट वॉच पहना हुआ है। अब ये वीडियो जिन्होंने बनाया इनका कहना यह है, ये लड़का इस स्मार्ट वॉच से FASTag को स्कैन किया और FASTag के साथ जो प्रीपेड अकाउंट लिंक था उसमें जो पैसे थे उसे ले गया। मतलब प्रीपेड वॉलेट में जो पैसे थे वो डिडक्ट हो गया ऑटोमेटिकली इस वॉच से। तो आज इस वीडियो में ये न्यूज़ की सच्चाई क्या है वो चेक करेंगे, साथ साथ में रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन डिवाइस का वर्किंग प्रिंसिपल क्या है वो भी हम समझने की कोशिश करेंगे। और देखिए दोस्तों, अगर ये फेक न्यूज़ है तो फेक न्यूज़ फैलाने वालों के लिए हमारा इंडियन पीनल कोड में क्या पनिशमेंट्स लिखा हुआ है वो भी चेक करेंगे। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों, वीडियो में क्या हुआ ये मैंने आपको बता दिया, अब इसकी सच्चाई ढूंढते हैं। सबसे पहले FASTag के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स। FASTag फरवरी 2021 से मैंडेटरी किया गया है गवर्नमेंट की तरफ से। FASTag को ऑपरेट करता है 23 बैंक्स इन इंडिया और इसे गवर्न करता है National Payment Corporation of India and National Highway Authority of India. Basically toll collection में ह्यूमन इंटरवेंशन को एलिमिनेट करने के लिए ये सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया गया था और FASTag में radio frequency identification technology use होता है। अब दोस्तों आरएफआईडी टैगिंग के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स। आरएफआईडी टैगिंग एक आईडी सिस्टम है जो small radio frequency identification devices को यूज करता है आइडेंटिफिकेशन एंड ट्रैकिंग पर्पसेस के लिए। एक आरएफआईडी टैगिंग सिस्टम में टैग रहता है, रीड और राइट डिवाइस रहता है and a host system application रहता है डाटा कलेक्शन के लिए, प्रोसेसिंग के लिए और ट्रांसमिशन के लिए। एक आरएफआईडी टैग को आरएफआईडी ट्रांसपोंडर भी बोलते हैं। इसमें एक chip, some memory and an antenna भी रहता है। आरएफआईडी टैग्स दो तरह का होता है दोस्तों, एक है जिसमें ऑन पावर सोर्स रहता है जिसे एक्टिव टैग्स बोलता है, दूसरा है जिसमें कोई पावर सोर्स नहीं रहता उसे पैसिव टैग्स बोलते हैं। अब हमारा जो FASTag है, this is an example of passive tag. ये passive tag is briefly activated by the radio frequency scan of the reader. तो बेसिकली हमारा जो गाड़ी है, ये जब टोल के नीचे से निकलते हैं तो टोल में जो रेडियो फ्रीक्वेंसी स्कैन होता है ना, उससे हमारा FASTag एक्टिवेट होता है, मतलब वही इसका पावर सोर्स है। अब ये FASTag कैसे काम करता है ये चेक कर लेते हैं। जैसे मैंने आपको पहले बोला, रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टेक्नोलॉजी इसमें यूज होता है। ये बेसिकली एक डाटा कैप्चर टेक्नोलॉजी है, बारकोडिंग जैसा। बारकोडिंग में क्या होता है दोस्तों, ब्लैक बार रहता है, बार के थिकनेस हर एक बारकोड में अलग रहता है और एक एक बार के बीच में जो स्पेसेस है वो भी अलग रहता है, तो इस तरह से उसमें इंफॉर्मेशन स्टोर होता है। पर आरएफआईडी में क्या रहता है दोस्तों, एक स्मॉल इलेक्ट्रॉनिक चिप रहता है जिसके अंदर सारे इंफॉर्मेशन स्टोर्ड रहता है। अब ये इलेक्ट्रॉनिक चिप एक एंटीना के साथ अटैच्ड है, जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हो, यह है वो एंटीना जिसके जरिए सारी इंफॉर्मेशन ट्रांसफर हो सकता है। ठीक है, नाउ बारकोड में क्या होता है दोस्तों, जो रीडर है बारकोड के एकदम पास में लेके आना पड़ता है, जैसे कि आपने शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस वगैरह में देखा होगा, सुपर मार्केट्स में देखा होगा, है कि नहीं। पर आरएफआईडी में इस तरह रीडर को एकदम पास लेके आने की जरूरत नहीं है, दूरी से भी काम हो जाएगा। मतलब इतना दूर से भी नहीं होगा, एक पर्टिकुलर डिस्टेंस तक हो जाएगा। जैसे कि आपका टोल प्लाजा में गाड़ी और रीडर के बीच में जो डिस्टेंस है ना, उतना तक चलेगा। अब देखिए, मैंने आपको पहले ही बोला, हमारा जो FASTag है ये पैसिव आरएफआईडी चिप है, मतलब इसमें कोई पावर सोर्स नहीं रहता या फिर कोई बैटरी अटैच्ड नहीं रहता पावर के लिए। ये चार्ज तब होगा जब एक रेडियो बीम आके उसमें स्ट्राइक करेंगे। फॉर एग्जाम्पल टोल प्लाजा में क्या होता है, टोल प्लाजा में जो स्कैनर फिटेड है उसमें से रेडियो बीम आके FASTag में स्ट्राइक करेंगे, तब ये FASTag एनर्जाइज होगा। अब FASTag में इंफॉर्मेशन जो स्टोर्ड है वो एंटीना के थ्रू ट्रांसमिट होगा स्कैनर की तरफ। अब ये जो FASTag है ऑलरेडी सेविंग्स बैंक अकाउंट या फिर पेटीएम वैलेट से लिंक्ड है, तो जितने पैसे डिडक्ट करना है उसके हिसाब से डिडक्ट भी हो जाएगा। तो ये होता है नॉर्मल प्रोसेस। तो ये सारे प्रोसेस ऑटोमेटेड वे में होता है, गाड़ी रोकने की जरूरत नहीं है या फिर टोल ऑपरेटर टैग को टच करने की जरूरत नहीं है। तो अब सवाल उठता है, क्या ये वीडियो फेक है या फिर वीडियो में जो बोल रहा है लड़का आके स्मार्ट वॉच दिखा के पैसे डिडक्ट करवाया, ये सही है? बिल्कुल गलत है दोस्तों, ऐसा हो ही नहीं सकता। देखिए, फैक्ट चेक किया गया तब ये पता चला सारे टोल प्लाजा में एक यूनिक कोड दिया हुआ है जो एक स्पेसिफिक बैंक अकाउंट से लिंक्ड है। मतलब देखिए, जितने टोल प्लाजाज है national highway authority of India के अंडर, उन सभी को एक यूनिक कोड दिया हुआ है। अब वही यूनिक कोड वाला जो रेडियो बीम है या फिर रेडियो वेव है वो आके स्ट्राइक करेंगे, तभी हमारा FASTag एनर्जाइज होगा। दूसरा कोई भी सिस्टम से आप स्कैन करने से हमारा जो FASTag है वो एनर्जाइज नहीं हो सकता। और सारे जो इंफॉर्मेशन है already national electronic toll collection programme में मैप भी किया हुआ है। तो कुल मिला के ये है दोस्तों, ये जो FASTag है ये सेफ एंड सिक्योर है। ऐसे कोई भी स्कैनर यूज करने से इसमें से पैसे डिडक्ट नहीं होगा। National highway authority of India के अंडर जितने टोल प्लाजास है वही आपके पैसे डिडक्ट होगा और सभी टोल प्लाजास में यूनिक कोड भी दिया हुआ है।
और एक बात यह है दोस्तों, FASTag में डाटा प्राइवेसी भी है, आपका जो पर्सनल डिटेल्स है वो किसी के साथ शेयर भी नहीं होगा। तो दोस्तों that's it. तो ये जो वीडियो में इंफॉर्मेशन फैल रहा है आजकल वो कंप्लीटली फेक है, डरने की कोई जरूरत नहीं है। नाउ इसके साथ साथ में हम ये भी चेक कर लेते हैं फेक न्यूज के इफेक्ट को कंट्रोल करने के लिए हमारे देश में क्या-क्या प्रोविजंस हैं। देखिए, दो लॉज में और हमारा इंडियन पीनल कोड में फेक न्यूज को कंट्रोल करने के लिए प्रोविजन है दोस्तों, एक एक करके हम चेक करेंगे। सबसे पहले कौन-कौन सा लॉज है? Section 66D of the Information Technology Act 2008, section 54 of the Disaster Management Act 2005 and sections 153, 499, 500, 505 clause 1 of the Indian Penal Code 1860. तो एक एक करके हम चेक कर लेते हैं। Number 1, if the offence is related to electronic communication. देखिए, अगर इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन से रिलेटेड ऑफेंस है, फॉर एग्जाम्पल अगर कोई इंडिविजुअल कम्युनिकेशन डिवाइस या फिर एनी कंप्यूटर रिसोर्सेज की सहायता से चीटिंग कर रहा है या फिर इम्पर्सनेटिंग कर रहा है या फिर कोई फेक न्यूज फैला रहा है, उन्हें पनिश कर सकता है under section 66D of the IT act. दूसरा, fake news related to disaster. अगर कोई डिसास्टर से रिलेटेड कोई फॉल्स अलार्म या वार्निंग फैला रहा है, जैसे कि अर्थक्वेक आने वाला है, सुनामी आने वाला है, ये भी एक पनिशेबल ऑफेंस है under section 54 of the disaster management act. अब हम इंडियन पीनल कोड के अंदर क्या-क्या प्रोविजंस है वो भी चेक कर लेते हैं। सबसे पहला, fake news creating false alarm in public. अगर कोई भी इंडिविजुअल कोई ऐसा एक फेक न्यूज फैला रहा है, जैसे कि रूमर या कोई फेक रिपोर्ट्स जिससे लोगों को डर लगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई ऐसा न्यूज फैलाएगा कि कोविड नाइनटीन का नया एक स्ट्रेन आया है और ये दिल्ली में रिपोर्ट हुआ है, ये इन्फेक्ट होने से एक दिन के अंदर डेथ हो जाएगा, तो ये हो गया बिल्कुल फेक न्यूज जिसके कारण लोगों के अंदर डर पैदा होगा। तो इनको पनिश करने के लिए सेक्शन 505 क्लोज 1 ऑफ द आईपीसी में प्रोविजन है। फिर देखिए, फेक न्यूज क्रिएटिंग रायोट्स, ये तो सबसे खतरनाक है। अगर कोई इंडिविजुअल ऐसा कोई फेक न्यूज या फॉल्स स्टेटमेंट्स फैलाएगा जिसकी वजह से कम्युनल वायलेंस या रायोट्स हो सकता है, वो पनिशेबल है अंडर सेक्शन 153 ऑफ द आईपीसी। तो मोस्ट प्रोबेबली क्या फॉल्स स्टेटमेंट्स वो फैला सकता है रिलीजन के बारे में, कल्चर के बारे में, कोई कम्युनिटी के बारे में, है कि नहीं? तो ये सब पनिशेबल है under section 153 of the IPC. Finally, information causing defamation, ये क्या होता है? किसी का बदनाम करना, किसी के बारे में फेक इंफॉर्मेशन फैलाना, किसी की रेप्यूटेशन खराब करना, ये सब पनिशेबल ऑफेंस है under section 499 and under section 500 of the Indian Penal Code. तो ये सारे लॉस एंड प्रोविजंस अवेलेबल है दोस्तों हमारे देश में फेक न्यूज को कंट्रोल करने के लिए। देखिए, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आपसे फेक न्यूज से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछा मेंस की आंसर राइटिंग में, तब आप ये सब कोट कर सकते हो, आपको ज्यादा मार्क्स मिलेगा, ठीक है।
तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.